ज़्यादातर सिविल इंजीनियर को एक्सेल और ऑटोकैड सॉफ्टवेयर को यूज़ करके bar bending schedule बनाने में काफ़ी प्रॉब्लम आती है। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपका एक्सेल और ऑटोकैड सॉफ्टवेयर को यूज़ करके लिफ्ट के फाउंडेशन का BBS बनाने वाला हूं। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है अमित कटारिया और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं solitude education के यूट्यूब चैनल पे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ अगर आप किसी भी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो चाह रहे हैं तो टॉपिक का नाम कमेंट सेक्शन में मेंशन जरूर करिएगा, उससे रिलेटेड वीडियो आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगी। चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन के अंदर। तो आज हमारा जो रहने वाला है, जो BBS हम लोग बनाएंगे वो फाउंडेशन का बनाएंगे। इससे नेक्स्ट वाली वीडियो के अंदर हम लोग जो आपका जो लिफ्ट की जो वॉल होती है उसको आपका कवर करेंगे। तो जब भी बात आती है आपका किसी भी ड्राइंग का, मतलब किसी भी स्ट्रक्चरल मेंबर का जब हम bar bending schedule बनाते हैं तो उससे पहले हमें उसकी ड्राइंग को रीड करना पड़ता है, ड्राइंग को समझना पड़ता है कि एक्चुअल में मेरी जो ड्राइंग है वो मुझसे क्या चाह रही है। अगर आप इस ड्राइंग को देखोगे तो यहाँ पे ये लिफ्ट का बेसिकली प्लान आपको यहाँ पे दिख रहा है, जिसका फाउंडेशन की जो विड्थ है आपका 4950 mm बाई 6550 यहाँ पे जो है इसकी फाउंडेशन की आपकी जो है कि यहाँ पे डायमेंशन है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो लिफ्ट के अंदर क्या है कि आपका लिफ्ट के अंदर कॉलम नहीं दिए गए हैं। लिफ्ट के अंदर आपका जो है शियर वॉल्स जो है वो आपका यहाँ पे दी गई है। एक शियर वॉल आपका लेफ्ट साइड में है, दूसरी शियर वॉल आपका राइट साइड में है। तो फिलहाल हमें शियर वॉल से कोई मतलब नहीं है, हमें जो फाउंडेशन जो BBS बनाना है वो आपका फाउंडेशन का BBS बनाना है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो यहाँ पे क्रॉस सेक्शन SS आपका कटा हुआ, तो मैं क्रॉस सेक्शन SS पे जाता हूँ। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये मेरे क्रॉस सेक्शन SS की डिटेल यहाँ पे दी गई है, जिसके अंदर आपका यहाँ पे देखोगे अगर आपका वॉल के अंदर और आपका जो फाउंडेशन है दोनों के अंदर आपका यहाँ पे जो रेनफोर्समेंट है 20 mm डाया का बार यूज किया गया है और 200 mm उसकी सेंटर टू सेंटर स्पेसिंग है। लेकिन यहाँ पे देखने वाली बात क्या है कि जो बॉटम मैस है, जो मेरा आपका बॉटम मैस है वो आपका कंटिन्यूअस थ्रू आउट गया है, मतलब उसकी शेप जो है आपका कुछ इस तरीके से है। फाउंडेशन में ऐसे नीचे स्प्रेड हुआ, फिर सेम ही बार आपकी ऊपर जाएगी और फिर ऐसे बैंड हो गई है, ठीक है। इस तरीके से आपकी शेप है। मैं यहाँ पे एक्सेल के अंदर भी दिखा देता हूँ, इस तरह की आपकी शेप है। ये फाउंडेशन का बॉटम पार्ट हो गया, ये वॉल हो गया और ये वॉल के अंदर आपका एल हो गया, ठीक है। तो ये रही बॉटम मैस की बात। इसके बाद मैं फिर आपका देखता हूँ कि इसकी टॉप मैस अगर मैं देख रहा हूँ क्रॉस सेक्शन के अंदर, तो टॉप मैस मेरी देखो कुछ इस तरीके से, मतलब ऐसे और ऐसे जाएगी आपका। जैसा कि आपका यहाँ पे अगर आप एक्सेल के अंदर देखोगे तो इस टाइप की आपकी जो शेप है वो इस टाइप की इसकी रहने वाली है। ये टॉप हॉरिजॉन्टल पार्ट हो गया और ये वर्टिकल पार्ट हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे शेप ऑफ the बार आपको यहाँ पे समझ में आ गई होगी। अब शेप ऑफ the bar समझ में आने के बाद में हम लोग चलते हैं आपका एक्सेल के अंदर। एक्सेल के अंदर आपका कुछ इस तरह का जो है फॉर्मेट हम लोग जो आपका यूज करते हैं। आपके कंपनी के अंदर कोई भी फॉर्मेट यूज करे तो आप उस फॉर्मेट को फॉलो कर सकते हैं, अदरवाइज अगर आप सेम फॉर्मेट फॉलो करना चाहें तो सेम फॉर्मेट आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में डालता हूँ आपका लिफ्ट फाउंडेशन। ये मेरा हो गया लिफ्ट, सॉरी गलत लिख दिया, ठीक है, लिफ्ट फाउंडेशन। इसके अंदर आपका आप लोगों ने देखी होगी कि डायमेंशन आपकी डिफरेंट है, एक डायमेंशन कम है दूसरी डायमेंशन ज्यादा है। तो हम यहाँ पे आपका मेन बार और क्रॉस बार के अकॉर्डिंग जो है आपका कैलकुलेशन करेंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आपका मेन बार कैलकुलेशन करूंगा बॉटम साइड की। तो सबसे पहले बॉटम बार आपका यहाँ पे हो गया और बॉटम मेन बार हम लोग यहाँ पे लिखते हैं, ठीक है। ये मेरी हो गई यहाँ पे आपका बॉटम मेन बार। उसके साथ साथ फिर आपका यहाँ पे टॉप मेन बार, ये मेरी होगी आपका यहाँ पे टॉप मेन बार, ठीक है। तो बॉटम मेन बार का जो मेरा डाया है वो कितना है आपका 20 mm है। नंबर ऑफ बार मेरा कैसे निकलेगा, क्योंकि अब ये आप यहाँ पे देखोगे ड्राइंग के अंदर हम लोग आते हैं तो मेरी आपका प्लान के अंदर चलते हैं, तो मेरी आपकी जो बॉटम बार होगी, जो मेरी मेन बार है, मेन बार की जो लेंथ होगी वो क्या होगी, छोटी लेंथ होगी, मतलब उसकी जो लेंथ होगी वो 4950 के अकॉर्डिंग कैलकुलेट की जाएगी। लेकिन वो स्पेयर्ड मतलब जो उसको हम लोग बिछा रहे हैं वो किस लेंथ के अकॉर्डिंग बिछा रहे हैं, वो आपका जो मेरी हायर लेंथ है, हायर लेंथ मेरी कितनी है आपका 6550। तो इसका मतलब मेरी यहाँ पे जो आपका इसकी नंबर ऑफ बार निकलेगी वो मेरी आपका हायर लेंथ के अकॉर्डिंग निकलेगी। तो फिर से एक्सेल के अंदर आते हैं, नंबर ऑफ बार हम लोग यहाँ पे कैलकुलेट करते हैं। तो मैं यहाँ पे इक्वल टू राउंड का फॉर्मूला लगा देता हूँ। मैं यहाँ पे एक ब्रैकेट स्टार्ट करता हूँ, तो मेरी क्या थी 6550 माइनस दोनों साइड से हम लोग कवर माइनस करेंगे, 100 mm 50 mm one side, 50 mm other side, bracket close करेंगे। इसको डिवाइड करेंगे कितने से आपका 200 से, क्योंकि मेरी जो स्पेसिंग है वो आपका 200 है। और हम लोग +1 करते हैं, कोमा ब्रैकेट 0 करेंगे, राउंड में एंटर करेंगे। तो यहाँ पे देखो मेरी 33 नंबर ऑफ बार जो है मेरी यहाँ पे आ गई है। इसके बाद शेप ऑफ the code, तो यहाँ पे हम लोग देखो फुटिंग का जो मेरा आपका बॉटम साइड की जो रेनफोर्समेंट की शेप जो है कुछ इस तरीके से रहेगी। तो आप इसका जो भी कोड देना चाहो, जैसे मैं इसका S1 कर देता हूँ, मैं इसका आपका यहाँ पे S2 कर देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे हम दो शेप ऑफ the code जो है आपका S1 यहाँ पे टाइप कर देते हैं। इसके बाद अब यहाँ पे देखो A B C D मुझे आपका कैलकुलेट करना है। तो यहाँ पे देखो A मेरा क्या है, A मेरा आएगा आपका किसके अकॉर्डिंग कैलकुलेट होगा, जो आपकी 4950 वाली जो आपकी लेंथ है। इसके अलावा जो मेरा B calculate होगा, B मेरी क्या आपका हाइट है, तो हाइट के लिए मुझे कहाँ पे जाना पड़ेगा आपका, यहाँ पे देखो आपका क्रॉस सेक्शन के अंदर चलते हैं। क्रॉस सेक्शन के अंदर देखोगे तो लिफ्ट की यहाँ पे देखो ओवरऑल हाइट कितनी दी गई है आपका, यहाँ पे ओवरऑल हाइट मेरी जो है 1650 आपका यहाँ पे दी है, प्लस 1250 मेरी जो है नीचे फाउंडेशन का जो आपकी लेंथ है, तो 1650 ये और 1250 ये, तो मेरी वॉल की हाइट इसके अकॉर्डिंग कैलकुलेट होगी। इसके अलावा मेरी वॉल के अंदर जो आपका ये एल है ये कैसे कैलकुलेट होगा आपका, यहाँ पे देखो 1250 मेरी आपकी इसकी विड्थ है, तो 1250 में से दोनों साइड में से मैं आपका कवर माइनस करूंगा, उसके अकॉर्डिंग हमारी यहाँ पे जो है कैलकुलेशन जो है वो आपकी यहाँ पे हो जाएगी। तो चलते हैं फिर से प्लान के अंदर चलते हैं। प्लान के अंदर अगर आप देखोगे तो सबसे पहले हम लोग जो है एक्सेल के अंदर आते हैं। तो सबसे पहले मुझे ये ए कैलकुलेट करना है, तो ए मेरा किसके अकॉर्डिंग कैलकुलेट होगा, जो मेरी आपकी ये वाली डायमेंशन है, ये वाली डायमेंशन मेरी कितनी है आपका 4950, 4950 मेरी लेंथ होगी और दोनों साइड से मैं इसमें कवर माइनस करूंगा। तो एक्सेल के अंदर आते हैं, तो यहाँ पे ए मेरी जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, यहाँ पे ए की वैल्यू आएगी मेरा आपका इक्वल टू राउंड, हम लोग फॉर्मूला लगाते हैं 4.95 माइनस करेंगे आपका 0.05 माइनस 0.05, जो कि दोनों साइड से आपका क्या है कवर है यहाँ पे, ठीक है, comma 2 bracket close, enter करेंगे तो 4.85 मेरी यहाँ पे आपका लेंथ आ गई। इसके बाद अगर आप देखोगे तो बी मेरी कैसी किस तरीके से कैलकुलेट होगा, एक्सेल के अंदर आते हैं, सेक्शन में चलते हैं, तो देखो 1650 तो मेरा आपका ये क्लियर हाइट होगी, इसके अलावा डेप्थ ऑफ the foundation क्योंकि ये मेरी आपकी बॉटम मैस है, तो 1250 और आपका 1650। तो यहाँ पे फिर से आते हैं एक्सेल के अंदर, कितना आएगा आपका इक्वल टू राउंड करते हैं आपका 1250 1.25 मीटर के अंदर प्लस 1650 1.65, उसके बाद माइनस करेंगे टॉप साइड में कवर और माइनस बॉटम साइड में कवर, तो यहाँ पे भी आपका 0.05, उसके बाद फिर से minus 0.05 comma 2 bracket close, enter करेंगे तो यहाँ पे देखो 2.8 मेरी जो है हाइट आ गई। इसके बाद हमारा जो है यहाँ पे आते हैं शेप ऑफ the footing के अंदर, ये सी हम लोग कैलकुलेट करेंगे, तो सी मेरी जो वॉल की थिकनेस है वो कितनी थी 1250, तो 1250 में से दोनों साइड से कवर माइनस होगा, equal to round 1.25 minus 0.05 minus 0.05 comma 2 bracket close, enter करेंगे तो यहाँ पे देखो सी की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब देखो आपका बेंडिंग अलाउंस आपका यहाँ पे होगा, तो शेप ऑफ the footing के अंदर चलते हैं। 90 डिग्री के आपके कितने बैंड है, 1 2 3 4, टोटल 4 मेरे 90 डिग्री के बैंड है, और 90 डिग्री के डिडक्शन के लिए हम लोग 2D minus करते हैं आपका। तो यहाँ पे हम लोग आते हैं आपका यहाँ पे बेंडिंग अलाउंस के अंदर आपका इक्वल टू राउंड करते हैं, 4 बैंड मेरे हो गए आपके टोटल नंबर, उसके बाद 2D हम लोग माइनस करेंगे और डायमीटर मेरा क्या था 20 में, तो 0.02 comma 2 bracket close enter करेंगे तो ये मेरा हो गया यहाँ पे बेंडिंग अलाउंस, ठीक है। कटिंग लेंथ कैलकुलेट करेंगे equal to this plus this plus this, उसके बाद माइनस this क्योंकि बेंडिंग मेरा माइनस होगा, उसके बाद एंटर करेंगे तो यहाँ पे देखो मेरी कटिंग लेंथ आ गई कितना 8.64। इसके बाद नंबर ऑफ सेट मेरा आपका कितना आएगा 1 आएगा, क्योंकि इस तरह की जो मेरी फुटिंग है वो आपका एक ही है आपका। अब इसके बाद टॉप मेन बार, टॉप मेन बार के अंदर मेरा डाया आपका सेम है, नंबर ऑफ बार भी मेरी सेम होगी क्योंकि टॉप और बॉटम की आपकी जो स्पेसिंग है वो सेम है, तो इसी को मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ। शेप ऑफ the footing मेरा यहाँ पे क्या आएगा S2, ठीक है, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे क्या लिया आपका S2, ये वाली जो है मेरी आपका यहाँ पे ये मेरी बार आएगी आपका। अब देखो ए कैलकुलेट करेंगे, आपका ए बिल्कुल सेम कैलकुलेट होगा जैसा यहाँ पे कैलकुलेट हुआ था, इक्वल टू राउंड करोगे आप, कितना था 4.95 minus 0.05 minus 0.05 comma 2 bracket close, enter करेंगे तो 4.85। उसके बाद बी देखो मेरा कैसे कैलकुलेट होगा, मेरी ड्राइंग के अंदर जो आपका फाउंडेशन की जो डेप्थ दी है वो 1250 दी है और मुझे आपका ये वाला एल कैलकुलेट करना है, तो दोनों 1250 minus top and bottom side से जो आपका कवर होगा, तो यहाँ पे इक्वल टू राउंड करेंगे 1.25 minus 0.05 minus 0.05 comma 2 bracket close enter, तो 1.15 यहाँ पे आ गया। बेंडिंग अलाउंस आपका यहाँ पे देखो कितने 90 आपका, एक 90 का बैंड ये है और एक 90 का बैंड आपका है, तो दो 90 के आपके यहाँ पे बैंड है। तो मैं यहाँ पे इक्वल टू करूंगा, राउंड करूंगा आपको, आपका यहाँ पे 2 into 2 into 0.02 comma 2 bracket close enter, ठीक है। अब यहाँ पे कटिंग लेंथ कैलकुलेट करेंगे, equal to this A plus B और माइनस आपका बेंडिंग अलाउंस, एंटर करेंगे तो 5.95 आपका यहाँ पे आ गया। और उसके बाद में नंबर ऑफ सेट जो है वो आपका यहाँ पे क्या आ गया, मेरा यहाँ पे नंबर ऑफ सेट आपका 1 आ गया, क्लियर। अब इसके बाद में यहाँ पे ये आपका इफ वाला फॉर्मूला मैं हमेशा यूज करता हूँ, तो इसी को मैं आपके यहाँ इक्वल टू if condition का हम लोग यूज करते हैं, equal to this equal to अगर ये 20 mm के बराबर है तो then number of set number of bar multiply by cutting length और मल्टीप्लाई बाई आपका number of set comma 0, enter करेंगे तो यहाँ पे देखो आपकी वैल्यू यहाँ पे आ गई। बेसिकली if फॉर्मूले का हम लोग यूज इसलिए करते हैं, मान लीजिए जैसे यहाँ पे 16 है तो मैं यहाँ पे इस फॉर्मूले का यूज करता हूँ, मैंने इफ किया आपका this equal to, अगर ये वैल्यू मेरी 16 के इक्वल है तो अगर ये 16 के इक्वल है तो आपको क्या करना है, then this multiply by आपका जो मेरी कटिंग लेंथ है, this multiply by number of set comma 0, अगर ये इसके बराबर नहीं है तो ये वैल्यू मेरा रिजल्ट 0 आएगा। एंटर करेंगे तो देखो आपका 0 आ गया। अब मैं क्या करता हूँ, ये डाया 16 कर देता हूँ, तो यहाँ पे देखना 16 करते के साथ ही वैल्यू ऑटोमेटिक 16 वाले सेक्शन के अंदर आ गई। तो इफ फॉर्मूले का ये सबसे बड़ा बेनिफिट है जो कि मैं स्टार्टिंग से ही जो है आपका BBS के अंदर यूज करता आ रहा हूँ, क्लियर। अब यहाँ पे देखो सेम फॉर्मूला हम लोग नीचे भी आपका कॉपी कर लेते हैं, कंट्रोल सी कंट्रोल we, तो यहाँ पे देखो मेरी वैल्यू जो है आपका टोटल कटिंग लेंथ की वैल्यू यहाँ पे आ गई। इसके बाद फिर हम लोग जो आपका यहाँ पे टॉप बार का यूज करते हैं। टॉप बार में देखो आप कुछ नहीं करना, इसी को यहाँ से कॉपी करिए, इसको यहाँ पे पेस्ट करिए। अब बस वैल्यू चेंज करनी है, रिवर्स कर देनी है। जहाँ पे आपने 4.95 यूज किया वहाँ पे 6.55 कर दीजिए, जहाँ पे 6.55 किया है वहाँ पे आपका 4.95 कर दीजिए। मैं यहाँ पे आता हूँ तो यहाँ पे मेरा 6.55 है, तो मैं यहाँ पे सीधा 4.95 कर देता हूँ, ठीक है। एंटर किया, यहाँ पे ये मीटर के अंदर था ना 4950, ठीक है। तो 25 नंबर ऑफ बार आगे यहाँ पे आपको आना है, यहाँ पे देखो 4.95 है तो यहाँ पे 6.55 कर दीजिए, यहाँ पे 6.55 कर दीजिए, एंटर करिए। उसके बाद यहाँ पे भी आपका 6.55 कर दीजिए। बस रिवर्स करना है आपको, क्योंकि अब हम क्रॉस बार के लिए हम लोग जो आपका कैलकुलेशन कर रहे हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाइए, ये वाला आपका सेम हाइट आपकी सेम रहेगी, क्योंकि हाइट आपकी दोनों कंडीशन के अंदर आपकी सेम है, ये भी आपका सेम रहेगा, सब कुछ अब बाकी आपका सब कुछ सेम रहेगा। और यहाँ पे इस तरीके से मेरी जो है टोटल कटिंग लेंथ आपका यहाँ पे आ गई। अब मुझे ये कैलकुलेट करना है कि मुझे कितने डाया, कितनी लेंथ की यहाँ पे रिक्वायरमेंट रहने वाली है। तो अगर आप इसको टोटल करोगे, यहाँ पे मैंने यहाँ पे ऑटो सम किया तो 924.48 लेंथ की मुझे मीटर की रिक्वायरमेंट रहने वाली है। एक बार मेरी कितने मीटर की आती है, 12 मीटर की। तो आप यहाँ से भी कैलकुलेट कर सकते हो कि जैसे equal to this divided by 12 किया आपने, एंटर करोगे तो 77 बार की मुझे, अगर मुझे इस पर्टिकुलर लिफ्ट का आपका फाउंडेशन बनाना है तो मुझे 20 mm बार की कितनी लेंथ की रिक्वायरमेंट रहने वाली है, 77। इसके अलावा अगर आपको टोटल वेट कैलकुलेट करना है कि मेरा टोटल कितना वेट आएगा, तो आपका 20 mm की जो मेरी बार होती है उसका 1 मीटर का वेट कितना होता है, 2.47। तो हम यहाँ पे टोटल मेरे पास लेंथ कितनी है, 924.48। तो यहाँ पे मैं क्या करूंगा, इक्वल टू 2.47 मल्टीप्लाई करके आपका यहाँ पे इससे मल्टीप्लाई करूंगा, एंटर करूंगा, तो यहाँ पे देखो आपका 2283.47 kg मुझे बार की यहाँ पे रिक्वायरमेंट रहने वाली है। तो इस तरीके से हम लोग जो है आपका कैलकुलेशन कर सकते हैं। इससे रिलेटेड कोई भी अगर आपका डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, तो नीचे दिए गए नंबर पे आप कॉल कर सकते हो। बाकी कमेंट सेक्शन में भी आप अपना डाउट जो है वो मैसेज जो है कमेंट कर सकते हो। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर करना बिल्कुल नहीं मत भूलना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, क्योंकि इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपको हमारे चैनल पे जो है रेगुलर देखने को मिलेगी, तो उसके लिए सब्सक्राइब तो जो है आपका बनता है। साथ ही साथ अगर आपको किसी भी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो कमेंट सेक्शन में उस टॉपिक का नाम मेंशन कर सकते हैं, हम उस टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस जो है वो आपको प्रोवाइड कराएंगे। तो मिलते हैं आपसे बच्चों नेक्स्ट वीडियो के अंदर। Okay, thank you.